लॉक्डाउन के बाद जेल में बढ़ते कैदियों की संख्या को देखते हुवे सुप्रीम कोट की आदेश पर देश के जिलाकारागारों से विचार थीन बंदियों को पैरूल पर छोड़ने का आदेश दिया था जिसके बाद आज यूपी से फतेपुर जिलाकारागार से साथ विचार धिन कैदियों को जेल से पैरूल पर छोड़ दिया गया सभी कैदी बिहार लग नौ उननाओ हर दोईवा अपने जीले के हैं बंदियों के जेल से रिहा होते ही उनके चेहरे में खुशी देखी गई वही जेल अधिक्चाक विनोत कुमार का कहना है कि सुप्रीम कोड के निर्देश के बाद जिलाकारागार से साथ बंदियों को पैरूल रिहा किया गया है सभी कैदी बिहार लग्नाओं नाओ हर दोईवा अपने जीले के हैं जिनको अग्रीम आदेशों तक रिहा किया गया पतेपूर से समबाता ता पबलू सिंग की रिपोर्ट जिसमें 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 कितने कैदी छोड़े जा रहे हैं और यहां से कितने कैदी आज से कालेगा आज शाठ बंदी अंतरिम जमानत पर थोड़े जा रहे हैं और यह विभिन जिलों के हैं जिसमें अलखनव, मुनाव, कानपूर जहाद, आगरा और कुछ विहार के भी लोग हैं इनको इनका मेडिकल चिकप नहा करके इनको अपने गंतव रस्थानों बर जिला पुषासन के सहयों से छवाए जाए यहां जिला पुषासन के सहयों से फिलिस अपने बाहनों या किसाद्मों के द्वारा जो है उनको अपने अस्तान पुष्ट होए जनपत से कितने कैदी हैं यहां जनपत से साख की संक्या है बाहर के विहार के करीब दो हैं और अन्य जिलों के की संक्या अलग-अलग है जिसमें दो लखनव के हैं एक अगरा के हैं एक उन्दाव के हैं इस तरह से अलग-अन्य जनपते हैं कुर्ण साथ के दियुग माच होना है तोटल आज जो छोड़े जाने वाले बंदी हैं अंतीन जमाने को तक उन्दी संथ्या स्टार्ट है झाल झाल